जगडे में नई दिया साथ तो करदी पत्नी की हत्या शाखानव न्यूस सच की बात हक के साथ नमस्कार दोस्तों शाखानव न्यूस में आपका स्वागत है मैं खुशे नायक विरार पुलिस स्टेशन शेत्र के फुलवाडा इलाके में रविवार की रात को एक यूवक ने अपनी पत्नी की चाकू घोप कर हत्या कर दी बीज बचाव में आई सास पर भी उसने कई बार वार किया वारदात के बाद आरोपी मौके से फरार हो गया सास को एक नीजी अस्पताल में भरती कराया गया है जानकारी के अनुसार जगदिश गुरव 30 वर्शिय रविवार को रात 8 बजे शराप के नशे में रामचंदर नगर स्तित अपना घर देखने गया था इस दोरान उसने पडोसियों से अपने घर के बार कपड़े सुकाय जाने पर लेकर विवाद शुरू कर दिया इसी बात पर उसका पडोसी महीलाओ के साथ जगड़ा हो गया महीलाओ ने कहा कि तुम यहां रहते ही नहीं हो इसलिए कपड़े डाल दिया विवाद इतना बढ़ गया कि दोनों में धक्का मुक्की हो गई इसके बात युवक अपने ससुराल गया और पत्नी से उन महीलाओ के पास चलने के लिए जित करने लगा पत्नी ने जाने से इनकार कर दिया जिससे वो नाराज हो गया और अपनी पत्नी की चाकू घोप कर हत्या कर दी इस खबर में बस इतना ही आगी के खबरों के लिए हमारे चनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद